बूर्णिंग बच्चों, आज आप लोगों का नेक्ष्ट ऑनलाइन क्लास इंग्लिस का शुरू होने वाला है, जिसमें आप लोग नर्सरी क्लास के बुक्स के बारे में जानेंगे, आज हम लोग नर्सरी के बुक्स से ही अपना पढ़ाई स्टार्ट करेंगे, देखिए ये नर्सरी क्लास की बुक्स है, My Best Alphabet, ठीक है बच्चों, ये इंग्लिस की बुक्स है, इसी से आप लोगों को आज मैं पढ़ाऊंगी, देखिए, ये आप लोगों की बुक्स है, है न सुन्दर बुक्स, इसमें आप लोगों को पहूत मन लगेगा पढ़ने में, चलिए, Alphabet Letter है, Capital A, इसको हम लोग कौन सा A बोलते है, Capital A, और ये है, Small A, ये भी A है, ये भी A है, लेकिन ये बड़ी ABCD वाली A है, और ये छोटी ABCD वाली A है, ठीक है बच्चों, इसको हम लोग Capital Letter बोलते हैं, और इसको हम लोग Small Letter बोलते हैं, ठीक है, चलिए, अब जानते हैं, A for Apple, Apple means save A for apple Apple means save A for aeroplain Aeroplain means hawaih जहाँ A for and And means GT A for and And means committee यह क्या है? A for apple Apple means safe A for aeroplain Aeroplane means hawaih जहाँ A for and and means tt ठीक है? अब हम लोग b letter को पहचाने में यह है इंग्लिज का capital letter b यह कौन सा capital letter है? b और यह b का ही छोटा small letter है b यह small letter b है और यह capital letter b यह बड़ी वाली b है यह छोटी वाली b है चलिए बढ़ते हैं before ball ball means gain gain तो आप लोग बहुत खेलते होंगे आप लोगों को अच्छा भी लगता है gain खेलने में है ना बच्चों? यह है before ball ball means gain यह है before balloon balloon means gubara balloon means gubara और यह है before b b means madhu makhhi b means madhu makhhi ठीक है बच्चों? अभी हम लोग पहें a d चलिए और आगे के लेटर को भी हम लोग जानते हैं यह है c यह कौन से लेटर है? capital letter c और यह small letter c है ठीक है? यह English alphabet capital letter c है और यह small letter c है यह बड़ी वाली सी है यह छोटी वाली सी है c for cat cat means billy billy का आप लोगों ने देखा ही होगा c for cat cat means billy cake means cake आप लोगों ने बड़्दे में केट काटा ही होगा आपने बड़्दे में ठीक है? यह c for cake cake means cake यह c for cat cat means two p cat means two p ठीक है बच्चों? आप हम आते हैं d पर यह क्या है? d d for यह capital letter d है बड़ी एबी सी डी वाली दी और यह small letter d है छोटी एबी सी डी वाली दी ठीक है बच्चों? चलिए आप हम लोग आते हैं d for dog dog means उत्ता dog means उत्ता d for drum drum means drum drum means drum d for duck duck means बतक duck means बतक ठीक है बच्चों? चलिए आज हम लोग यह चार लेटर को ही पहचानेंगे भी और उसको जानेंगे भी और एक बच्चों से रिपीट भी करती हुए a for apple apple means safe a for aeroplane aeroplane means लवाई जाल a for ant ant means city b for ball ball means gain b for b b means madhu makki b for balloon balloon means बुपाड़ा चलिए यह है c c for cat cat means billy c for cap cap means topi c for k hit means cake यह है d d for dog dog means kutta d for duck duck means patak d for drum drum means drum ठीक है चलिए अम लोग फिर से आदेक बार जानते हैं यह है बड़ी abcd वाली ए और यह small letter a है छोटी abcd यह बड़ी abcd वाली भी है यह small letter भी है छोटी abcd वाली यह बड़ी abcd वाली c है capital letter c यह छोटी abcd वाली c है small letter c यह capital letter d है बड़ी abcd वाली d है यह छोटी abcd वाली d है small letter d ओके बच्चों आज आप लोग घर में भी इनी चार लेटर के बारे में पढ़ेंगे भी और उन लेटर से जो word बनता है जो picture बनता है उसको भी पहजाने में तो के बच्चों बाई बाई यह आप लोगों का book है देख लीजे my best alphabet ठीक है बच्चों बाई बाई